तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं WWE Fans Network. भाई वीडियो शुरू करने से पहले ही आपके सामने मैं एक बहुत ही बड़ा एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखना चाहता हूं एंड इसके सिर्फ तीन ऑप्शन हैं जिनमें से कि एक पिक करके आपको कमेंट करके बताना है। सच सच बताओ भाई, आपको लगता है क्या the rock आएंगे Royal Rumble में? तीन ऑप्शंस कुछ ये हैं। पहला ऑप्शन ये है कि हाँ भाई कंफर्म आएंगे, दूसरा है कि हाँ चांसेस हैं, मुझे लग रहा है कि आ सकते हैं, और तीसरा है कि घंटा भी नहीं आएंगे। अब जल्दी से इसका कॉमेंट करके जवाब बताओ आप। अब ये सवाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि वीडियो के एंड में, यानी कि जो इंपॉर्टेंट अपडेट है अपनी, उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ एक ऐसा टीज जिसको देख के आपके होश हवास उड़ जाने वाले हैं। बाकी वीडियो के अंदर और भी अपडेट्स होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना आप लोग एंड फॉलो कर लेना मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बातों को गाइस हम लोग शुरू कर लेंगे सुबह वाली न्यूज़ को कवर करते हुए, Jay Briscoe वाली न्यूज़ को। अनफॉर्चुनेटली बहुत बुरी न्यूज़ निकल के सामने आई सुबह सुबह कि आरओएच के कमाल के टैलेंट Jay Briscoe की डेथ हो चुकी है। नेचुरल डेथ नहीं है ये, ये है भाई एक कार क्रैश में, क्रैश में हुई हुई डेथ एंड अड़तीस साल के थे Jay Briscoe. लेकिन भाई ये सिर्फ न्यूज़ इतनी ही नहीं है, इसमें और भी बुरे एलिमेंट्स हैं एंड मालूम चला है कि अकेले Jay Briscoe ही नहीं बल्कि उनकी वाइफ की भी डेथ हो चुकी है। उनकी वाइफ भी अब इस वर्ल्ड के अंदर, इस दुनिया के अंदर नहीं रही है। बेसिकली जो कार एक्सीडेंट था ये तब हुआ जब गाड़ी के अंदर Jay Briscoe, उनकी वाइफ एंड उनके दो बच्चे थे। तो भाई Jay Briscoe बेचारे नहीं रहे, उनकी वाइफ भी नहीं रही, बाकी उनके बच्चों की बात है तो बच्चे भी काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में हैं। तो प्रे करेंगे हम लोग की चीज़ें सही हो जाए। एक तो Jay Briscoe बेचारे नहीं रहे, फिर उनकी वाइफ भी नहीं रही, ऑलरेडी बच्चों के लाइफ का क्या होगा वो तो बहुत ही मतलब अलग ही बात है, मैं इसको कैसे कवर करूँ इस वीडियो के अंदर। लेकिन भाई बस अब यही प्रे करेंगे कि जैसे भी हैं बच्चे अगर क्रिटिकल कंडीशन में भी है तो सही हो जाएँ, ठीक हो जाएँ, यही तुम लोग भी होप करो भाई। सोचो क्या मतलब आगे होगा फ्यूचर उनका, बाकी कोई नहीं, क्या कर सकते हैं। एक बार फिर से आर I P Jay Briscoe को। आगे बढ़ते हैं, अगली स्टोरी की बात करते हैं जो कि है डीमन Kane को लेके। मंडे नाइट Raw के अगले एडिशन में डीमन Kane के भी आने के चांसेस हैं, थे, या फिर ऐसा कह सकते हैं हम लोग, क्योंकि शायद अब डीमन Kane अपीयर नहीं होंगे इस शो में एंड शायद वो अब WWE ने पुल आउट कर लिया उनको, क्योंकि अब जो है पोस्टर निकल के सामने आया है लेजेंड्स का, उसमें Undertaker एडवर्टाइज्ड हैं एंड कहीं से भी नामो निशान नहीं है केन का। तो फैंस ने इस चीज़ को पॉइंट आउट किया कि रूमर्स का कहना था कि केन कन्फर्म है, लेकिन अभी WWE ऐसा कुछ एडवर्टाइज नहीं कर रही है। सो अभी के हिसाब से जो केन है भाई वो पुल आउट किए गए हैं WWE की तरफ से। Let's see surprise के तौर पे आते हैं वो या फिर क्या, लेकिन मुझे लगता है सरप्राइज के तौर पर अगर आना होता तो Undertaker आते हैं। Undertaker पॉसिबली रिप्लेसमेंट है डीमन Kane के लिए, जैसा मुझे लगता है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी हाँ अभी के हिसाब से केन पुल आउट हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बुगी मैन की। तो बुगी मैन ने भाई Fiend के साथ इन्वॉल्वमेंट टीज करी है, कुछ करा है बुगी मैन ने। इससे पहले भी, अब मुझे लगता है कि एक साल पहले भी बुगी मैन ने कुछ किया था इसको लेके, Fiend को लेके। तो एक बार फिर से भाई बुगी मैन क्या करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। अपने इंस्टाग्राम के ऊपर एक पोस्ट करते हैं बुगी मैन एंड आप देख सकते होगे यहाँ पे बुगी मैन ने Fiend के साथ कोलाज फोटो शेयर करी है। अब कुछ समझ नहीं आता भाई मुझे इन क्रीपी रेसलर्स का, चाहे ब्रे वाइट भी कुछ करे या फिर बुगी मैन करे, ये लोग कुछ भी कभी भी कर सकते हैं। तो ये कुछ भी कभी भी में से एक पोस्ट है जहाँ पे कि बुगी मैन है दो फ्रेम्स में एंड दो फ्रेम में है Fiend यहाँ पे, बाकी कोई कैप्शन वगैरह नहीं है।
आ, क्या लगता है आपको इसका कोई मतलब है या फिर बस ऐसे ही बुकी मैन मज़े मज़े में पोस्ट कर रहे हैं इंस्टा फीड भरने के लिए? आपके थॉट्स कमेंट करके आप लोग बता सकते हैं। अपनी अगली स्टोरी जुड़ी हुई है द डेड मैन Undertaker को लेके। जैसे कि मैंने आपको बताया कि Undertaker अपीयर होने वाले हैं रॉ के थर्टी एडिशन में, यानी कि अगले वाले एपिसोड में Undertaker फिजिकली आपको मंडे नाइट रॉ में अपीयर होते हुए दिखेंगे। अब सवाल है कि क्या Undertaker uncle howdy को कन्फ्रंट करने वाले हैं, क्योंकि एक दो लोग नहीं बल्कि बहुत सारे फैंस इस बात को कर रहे हैं। बहुत सारे फैंस को लगता है कि एक पॉसिबिलिटी है। अब क्या सही में पॉसिबल है? तो जी हाँ पॉसिबल है, लेकिन कुछ लोग ज़्यादा ही सोच रहे हैं। कुछ लोगों को लगता है कि uncle Howdy versus Undertaker match हो सकता है रेसलमेनिया में। ऐसा नहीं है गाइस, अगर आप उनमें से हो तो ये मैच नहीं होगा, क्योंकि uncle howdy versus Bray Wyatt ये प्लान है डब्ल्यू डब्ल्यू रेसलमेनिया 39 के लिए। अगर हाँ uncle Howdy versus Bray Wyatt plans नहीं होते तो शायद मैं भी एक मिनट को सोच सकता था, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर रिटायरमेंट मैटर करती है क्या? मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा लंबे टाइम तक मैटर करती है, लेकिन Undertaker के केस में कर रही है तो बहुत अच्छी बात है, उनकी लेगेसी को रिस्पेक्ट करते हैं। Undertaker रिंग के बाहर ही रहें तो ज़्यादा बेटर होगा। बाकी Undertaker कन्फ्रंट कर सकते हैं uncle howdy को, ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल है, हो, हो सकता है ये भाई। बाकी गाइस अब हम लोग बात करते हैं अपनी आखिरी स्टोरी की, जो कि है the rock को लेके। अभी तक आपने कमेंट करके नहीं बताया तो यार बता दो आपको क्या लगता है, रॉक आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं। बाकी मैं आपको दिखाता हूँ मैं किस बड़े टीज़ की बात कर रहा था। तो कल बीटी स्पोर्ट वाले अकाउंट से एक रील पोस्ट होती है इंस्टाग्राम पे। ये वो रील है जहाँ पे कि Roman Reigns Royal Rumble match जीते थे एंड रॉक उनके साथ सेलिब्रेट करने आए थे। तो ये वाली रील है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं, मैं इतना कंसिडर नहीं करता हूँ इन चीज़ों को। कैप्शन यहाँ पे क्या लिखा था मैं दिखा देता हूँ आपको। कैप्शन यहाँ पे लिखा गया है अ मोमेंट इन टाइम, उसके बाद रॉक को टैग किया गया है, रोमन रेंस को टैग किया है एंड लिखा गया है हैशटैग रॉयल रंबल। ये खुद में ही बहुत बड़ा टीज है, लेकिन ये अपडेट यहाँ पे खत्म नहीं हो रही है। चलो मान लेते हैं ये खुद में ही बहुत बड़ा टीज है, लेकिन फिर भी इसको मत कंसिडर करो। इसके बाद देखो क्या होता है, एक बंदा कमेंट करता है, कहता है O M G the hint whole world was waiting for. ये कह रहा है कि अरे भाई ये तो वो हिंट है जिसके लिए पूरी दुनिया इंतजार कर रही थी, लगता है कि रॉक आएगा। इसके नीचे एक बंदा रिप्लाई करता है, लिखता है I don't think BT Sports have a clue what things WWE are planning. I would have rather trusted it if it was from WWE on Fox account. इसको रिप्लाई करके ये बोलता है कि अरे यार तू क्या बात कर रहा है, मुझे नहीं लगता कि बीटी स्पोर्ट वाले को कोई क्लू भी होता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू क्या प्लान कर रही है। हाँ अगर ये रील पोस्ट करी होती फॉक्स वालों ने, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ऑन फॉक्स वालों ने, तो मैं बिलीव करता कि ये टीज़ है। इसके ऊपर खुद बीटी स्पोर्ट वाले रिप्लाई करते हैं एंड कहते हैं and what makes you think they know any more than us. कहते हैं बीटी स्पोर्ट वाले कि तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है भाई कि उन्हें हमसे ज़्यादा मालूम है। यानी कि यहाँ पे ओवरऑल सीन ये क्रिएट हुआ, बीटी स्पोर्ट ने एक रील शेयर करी, इस रील के नीचे एक बंदा कमेंट करता है कि अरे तुम तो हिंट ड्रॉप कर रहे हो। उसको एक बंदा रिप्लाई करके कहता है कि अरे इन्हें कुछ मालूम नहीं होता है, फॉक्स वाले पोस्ट करते तो ये टीज होता। अब इसके नीचे बीटी स्पोर्ट वाले खुद रिप्लाई करके कहते हैं कि तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है कि उन्हें हमसे ज़्यादा पता है, हमें उनसे ज़्यादा पता हो सकता है। तो ऐसे में भाई ये ओपनली कह नहीं दिया इन लोगों ने कि हाँ हम टीज ही कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा टीज है भाई, मुझे तो रॉक बिल्कुल ऑब्वियसली कंफर्म दिख रहे हैं Royal Rumble के लिए। बाकी आपसे मैंने सवाल पूछ ही लिया था वीडियो के स्टार्टिंग में, तो बताओ भाई रॉक आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, आ सकते हैं या फिर नहीं आ सकते हैं, या फिर घंटा भी नहीं आएंगे, कमेंट करके बताना। बाकी that's it, इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स थी एंड I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। मैं तो पर्सनली बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ अब Royal Rumble के लिए।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, फॉलो कर लेना मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों की लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।